Hello and welcome back to my channel the Subject Masters. मैं हूं आपकी coach Ruchi Gupta, Ruchi ma'am basically. और अब हम करने वाले हैं geography के बैक के NCERT क्वेश्चंस, ठीक है ना बेटा। आपको मालूम है आपके एग्जाम्स आने वाले हैं और एग्जाम से पहले ये NCERT क्वेश्चंस को रिवाइज करना जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनफैक्ट बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो कि ना चैप्टर में भी क्लियर नहीं होते वो क्वेश्चंस को करने से बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाते हैं। तो ज़रूर कोशिश करा करो फटाफट जो है टाइम निकाल के इन क्वेश्चंस को करने की। आपने जो है चैप्टर कर लिया है, जो है अच्छी तरह से हमने चैप्टर भी कर लिया, आपने हमने आपने एमसीक्यूज भी I am sure हमारा वीडियो देखा होगा। अभी जो है हमने जो है मैप स्किल्स की वीडियो भी अपलोड कर दी है। तो अब जो है चलते हैं हम लोग थोड़े से क्वेश्चंस करते हैं धीरे धीरे फटाफट फटाफट फटाफट, ठीक है। Now let's look at the first question, choose the right answer. Now ये जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्मेट में है। तो पहला वाला जो क्वेश्चन है हमारा वो है the Tropic of Cancer does not pass through. मतलब अब आप देखो ये ये नहीं कह रहा कि किसके थ्रू पास कर रहा है, ये ये कह रहा है कि किसके थ्रू पास नहीं कर रहा। बेटा ये नेगेटिव क्वेश्चंस होते हैं ना, इनको थोड़ा सा ध्यान से हैंडल करना चाहिए, नहीं तो नॉर्मली क्या होता है बच्चे ध्यान ही नहीं देते, नॉट को भूल जाते हैं। तो इट्स अ नेगेटिव क्वेश्चन है और इसी तरह से ना कंट्री जो बच्चे की ना इंटेलिजेंस पता चलती है, ठीक है। तो जिसके through it does not pass through, किसके थ्रू पास नहीं करता, ठीक है। अब ये चार ऑप्शन है राजस्थान, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड त्रिपुरा। ना फटाफट फटाफट बताओ कौन सा बच्चा बताएगा, क्योंकि हमने जो है आपको पता है कि आपने वो करा हुआ है, मैप स्किल्स का टॉपिक कर लिया है, मैप स्किल्स के टॉपिक पे हमने करा है, ये आपको याद होगा, जिसमें कि हमने बताया था कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ये इंडिया की आठ स्टेट से पास करता है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मणिपुर, ठीक है। तो अब जो है इसमें अब आप जो है ये देख सकते हो कि कहाँ से जो है हमारा जो है कंट्री का जो ये जो अब उसमें जो ऑप्शंस दी हुई हैं वो ऑप्शंस जो है उस हिसाब से अब आप खुद सोच सकते हो कि उसमें जो है कहाँ कहाँ से जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास नहीं करती। By the way sorry not Manipur, Mizoram, गलती से निकल गया, सॉरी मिजोरम, ठीक है। चलिए ओके, सो त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद मिजोरम, ओके। चलिए उसके बाद अब हम वापस अगर हम चलें अपनी स्लाइड पे, तो अब आप कौन कौन सा देख रहे हो। राजस्थान से हमने देखा यहाँ से पास हो रही है, छत्तीसगढ़ से भी पास हो रही है, ठीक है, त्रिपुरा से भी पास हो रही है, ये छोटा सा त्रिपुरा है, और फिर उसके बाद है मिजोरम, ठीक है, वहाँ से भी पास हो रही है। तो कौन सी स्टेट से पास नहीं हो रही है, वो है उड़ीसा। तो हमारे को क्या निकालना है इसमें, does not pass through, does not pass through मतलब कहाँ से पास नहीं हो रही, विच इज उड़ीसा।
Now next part, the eastern most longitude of India. India की जो सबसे ईस्टर्न मोस्ट, जो सबसे राइट हैंड साइड पे से जो लॉन्गिट्यूड गुजर रहा है वो कौन सा है? अब ना खुद बेटा देखो इसमें से कौन सा हो सकता है, ठीक है। अब आप मुझे बताओ 82 डिग्री, अ, से आपको क्या ख्याल आता है? बेसिकली ये कौन सा वाला डिग्री है? बहुत बार बेटा, बहुत बार ना समझ के भी आ जाता है। 82 डिग्री जो है वो वाली, अ, जो है लॉन्गिट्यूड है जहाँ पे कि इंडिया की, अ, इंडिया जो है मेरिडियन गुजरती है। तो इंडिया की जो है प्राइम मेरिडियन गुजरती है, not the prime meridian of the world but India's meridian गुजरती है। तो जहाँ से हम लोग जो है टाइम मेजर करते हैं। तो अगर हम ईस्टर्न के बारे में बात कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली वो उससे भी ज़्यादा उधर हो जाएगा, उससे भी ज़्यादा ईस्ट को चला जाएगा, उससे भी ज़्यादा राइट हैंड साइड को चला जाएगा। तो ऑब्वियसली ना तो 77 डिग्री हो सकती है, ना तो 80 68 डिग्री हो सकती है, which is very obvious, it has to be 97 degree. फिर भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो है, अ, ये वो 82 डिग्री 30 मिनट्स वाली जो है ये आपकी मेरिडियन ऑफ इंडिया है, जहाँ से कि हम अपना टाइम मेजर करते हैं। तो इससे भी ईस्टर्न, तो लॉन्गिट्यूडनल बिल्कुल एंड पे which is 97 degree and 25 minutes पे ये कौन सी है आपकी लॉन्गिट्यूडनल एक्सपैंड, जो बिल्कुल सॉरी एक्सपैंड जो बिल्कुल लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंड ऑफ इंडिया, बिल्कुल एक्सट्रीम एंड जो है इंडिया का कहाँ पे आता है, which is at 97 degree and 25 minutes east. ठीक है, गुड। चलो आगे चलें। Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Sikkim have common frontiers with. Now अब ये आपने करा है उत्तराखंड, ठीक है। अब आप खुद सोचो उत्तराखंड कहाँ पे है, उत्तर प्रदेश, उसके बाद पहले उत्तर उत्तराखंड, उसके बाद है उत्तर प्रदेश, फिर है बिहार, फिर है वेस्ट बंगाल और उसके बाद सिक्किम। तो ये पूरा एक माला सी बन गई है। तो ये सारे के सारे स्टेट्स मिलके कौन से कंट्री के साथ टच करते हैं, ये पूरी गोल बन गया, पूरा गोल गोलाई में बन गया है। अगर आपको याद हो, ऑब्वियसली खुद सोचो बेटा, चाइना, भूटान, नेपाल, म्यांमार, म्यांमार के साथ आपको याद है सारी सेवन सिस्टर स्टेट्स, मतलब सारी नहीं, मतलब उसमें सेवन सिस्टर स्टेट्स लगती हैं, इनमें से कोई भी सेवन सिस्टर स्टेट में, मतलब सिक्किम को छोड़ के बाकी कोई सेकंड सेवन सिस्टर स्टेट नहीं आ रही है, ठीक है। भूटान भी नहीं हो सकता, चाइना, चाइना के साथ आपको पता है बिहार नहीं लगता, उत्तर प्रदेश नहीं लगता, तो कौन सी कंट्री बचा, ऑब्वियसली नेपाल। तो उत्तराखंड, यूपी, बिहार, अ, सिक्किम और बीच में थोड़ा सा वेस्ट बंगाल। तो ये कौन सा, अ, कंट्री है जिसको सारा, अ, हमारी ये स्टेट्स टच करती हैं, ये है नेपाल। ठीक है ना बेटा, क्लियर?
तो ये है नेपाल। तो ये अब कौन सा वाला आंसर है इसका? अगर आप चाहते हो कि मैं इसको मार्क भी कर दूं तो चलो मैं मार्क कर देती हूँ। तो इसका आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा के थ्रू पास नहीं करती। Eastern most longitude of India is 97 degree 25 minutes east. ये सारी की सारी स्टेट जो बिल्कुल गोलाई बना रही हैं, ये किसके चारों गोलाई बना रही है? नेपाल के चारों गोलाई बना रही है। Okay, if you intend to visit Karavati, sorry मैं हमेशा पता नहीं क्यों उसको कारावती बोलती हूँ, sorry, this is Kavaratti during your summer vacations. अगर आप कवराती को जाना चाहें समर वेकेशंस में घूमने के लिए, which one of the following union territories of India, India की कौन सी यूनियन टेरिटरीज में आप जाएंगे, you will be going to. ये अगर आपको याद हो, हमने मैप स्किल्स में ये बात करी थी, मैप स्किल्स में करा था कि कवराती जो है कौन सी वाली यूनियन टेरिटरी की जो है वो है कैपिटल है। याद है आपने, हमने क्या करा था? बताओ बताओ बताओ। एंडमान एंड निकोबार आइलैंड की जो है कैपिटल कौन सी थी? पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, कौन सी थी नहीं मतलब कौन सी है। एंड लक्षद्वीप की कैपिटल कौन सी है? ऑब्वियसली कवराती। तो कवराती जो है एक बहुत बड़ा जो है टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, ये आपका जो है कवराती है, यहाँ पे है कंट्री है, यहाँ पे इस जो यूनियन टेरिटरी है इसका जो है एयरपोर्ट भी है। तो अगर आप घूमने जाना चाहते हो तो आप कौन से वाले यूनियन टेरिटरी जा रहे हैं? ऑब्वियसली लक्षद्वीप। चलिए, तो अब हम इसको अगर आप चाहें तो मैं इसको मार्क कर देती हूँ। तो हम कौन से वाले यूनियन टेरिटरी में जा रहे हैं? लक्षद्वीप में। My friend hails from a country, my मेरा फ्रेंड ऐसे कंट्री से आता है which does not share land boundary with India, जो कि लैंड बाउंड्री के साथ इंडिया का उसके साथ कनेक्शन या कनेक्टेड नहीं है, एक कॉमन बाउंड्री लैंड बाउंड्री नहीं है। डज नॉट, अगेन बेटा this is a negative question, मतलब नेगेटिव स्टाइल से पूछा गया है। एंड ये नेगेटिव स्टाइल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, ये थोड़े से जो है ना ध्यान से करने वाले होते हैं, ठीक है, तो इनको थोड़ा सा ध्यान से करा करो बेटा। तो ये बहुत बार होता है मेरे बच्चे ना जल्दबाजी में आंसर करते हैं, which shares land boundary, not not बीच में भूल जाते हैं और फिर उनका आंसर गलत हो जाता है। तो बी वेरी केयरफुल जब आप नेगेटिव वाले क्वेश्चन कर रहे होते हैं जिसके साथ इंडिया लैंड बाउंड्री शेयर नहीं करती। तो अब आप खुद देखो, भूटान हमने करा था यहाँ पे, अगर आपको छोटी सी ये पिक्चर दिखाई दे रही है तो भूटान यहाँ पे है, यहाँ पे हमने भूटान में करा था, भूटान को टच करती है। बांग्लादेश के साथ टच करती है, बांग्लादेश के साथ मैंने आपको बताया था बांग्लादेश के साथ इंडिया का लॉन्गेस्ट बॉर्डर है, longest border. Nepal, yes Nepal को टच करती है। इनफैक्ट नेपाल में बहुत सारे हमारे इंडियंस जाते हैं माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करने के लिए, और बहुत सारे नेपाल के भी लोग हमारे यहाँ पे आते हैं काम करने के लिए। तो कौन से कंट्री को टच नहीं करती? वो है तजाकिस्तान। तजाकिस्तान बेटा जो है यूएसएसआर, मतलब जो यूएसएसआर पहले जो यूएसएसआर था अब जो रशिया हो गया, तो रशिया के नीचे वाले हिस्से में ये कंट्री जो है ये पड़ता है, ठीक है। चले क्लियर, I am sure इसमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। चलो अब नीचे चलें।
Now answer the following questions briefly. Name the group of islands lying in the Arabian Sea. अब ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है बेटा, कौन से आइलैंड्स है इंडिया के, कौन से आइलैंड्स है जो कि अरेबियन सी में, अरेबियन सी कौन सी साइड पे आता है इंडिया के, इंडिया के कौन सी साइड पे आता है? यस, वेस्टर्न साइड पे आता है, ठीक है। तो वेस्टर्न साइड पे इंडिया के कौन से आइलैंड्स है? लक्षद्वीप आइलैंड्स, ठीक है, ये आपको पता है, हमने करा हुआ है। तो ये लक्षद्वीप आइलैंड्स जो है कौन से हैं? अरेबियन सी में लाई करते हैं। Name the countries which are larger than India. कौन से ऐसे कंट्रीज हैं जो कि इंडिया से लार्जर हैं, ठीक है। ये अगर आपको याद हो, ये हमने वीडियो करी थी और ये वीडियो 1.1 वीडियो का ही हिस्सा है जिसमें कि हमने बात करी थी कि इंडिया जो है वर्ल्ड की सेवेंथ लार्जेस्ट लैंड एरिया है इंडिया के पास। सबसे पहले आता है हमारा रशिया, उसके बाद आता है कनाडा, और कनाडा के बारे में हमने बताया भी था आपको कि कनाडा की वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन है। और बेटा क्योंकि वो इसलिए हुआ है क्योंकि वो इतना सारे इसमें छोटे छोटे आइलैंड्स है, तो सारा गोल घुमा के जब आप मेजर करोगे ना, पूरे ये गोल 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 करके मेजर जब करते रहोगे ना, तो ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन कनाडा की बन जाती है। तीसरे नंबर पे आता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो है फोर्थ नंबर पे आता है चाइना, जो है चाइना का एरिया। फिफ्थ नंबर पे आता है ब्राज़ील का एरिया, सिक्स्थ नंबर पे आता है ऑस्ट्रेलिया का एरिया, एंड सेवेंथ नंबर पे आता है इंडिया का एरिया, ठीक है। तो कौन से कंट्री हैं जो कि इंडिया से बड़े हैं in terms of size, India से बड़े इन टर्म्स ऑफ जीडीपी नहीं, in terms of per capita income नहीं, इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन नहीं। पॉपुलेशन में तो कह रहा अब इंडिया सबसे बड़ा हो गया है, इंडिया ने अब चाइना को भी ओवरटेक कर लिया 2023 में, India is now become the most populous country. But in terms of land area कौन कौन से कंट्रीज हैं जो इंडिया से बड़े आते हैं? USSR, Canada, USA, China, Brazil and Australia. एक चीज़ बेटा मैं यहाँ पे ना आपको बताना चाहूँगी जो कि नॉर्मली मैंने देखा है कि ना बच्चे थोड़ा सा ना अच्छी तरह से कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। जब भी आपको इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है ना तो प्लीज़ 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 ये ना एक तरीका होता है आंसर करने का, do not write the answer in a haphazard manner. सबसे पहले यूएसए लिख दिया, फिर यूएसएसआर लिख दिया, फिर चाइना लिख दिया, फिर ब्राज़ील लिख दिया, फिर ऑस्ट्रेलिया लिख दिया। Do not approach the answer in a haphazard manner, क्योंकि उसी से पता चलता है कि कोई इस बच्चे ने जेन्युइनली स्टडी करी है, कौन सा बच्चा जेन्युइनली इंटेलिजेंट है और कौन सा नहीं। और ये तरीका ना आपको लाइफ लॉन्ग अपनाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि जब आप ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ में भी एग्जाम देंगे या ग्रेजुएशन में जाके एग्जाम देंगे या उसके बाद एम बी ए एंट्रेंसेस वगैरह देंगे, तो ये बच्चे जो है ना जो आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे आंसर करते हैं तो उससे साफ पता चल जाता है कि इन्होंने सिर्फ रट्टा मारा है, इन्होंने समझा नहीं है, ठीक है। अगर आपने समझा है उसको तो हमेशा उसको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही आंसर करो। जितना ज़्यादा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप आंसर करोगे उतना ज़्यादा आपकी भी क्लैरिटी बढ़ेगी, उतना ज़्यादा जो है दूसरे को भी पता चलेगा कि आपने एक्चुअली में जेन्युइनली अंडरस्टैंड करा, रट्टा नहीं मारा है, ठीक है। तो ये मैंने बहुत बार देखा बच्चे हैफेजर्ड मैनर में आंसर करते हैं, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे कर देते हैं। नहीं, ये तरीका नहीं है आंसर करने का। Even if your answer is right, मैं जो हूँ इसके लिए, और बहुत सारे टीचर्स एक्चुअली इसके लिए जो एक या एक मार्क काट लेते हैं, क्योंकि आपने जो आंसर है even if it is right it is not mentioned और it is not answered in the right manner. तो सिर्फ आंसर सही होना काफ़ी नहीं होता, आंसर को किस तरह से अप्रोच करना है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इनफैक्ट बहुत सारे मार्क्स जो हैं बच्चों के इसी वजह से या तो कटते हैं या फिर इसी वजह से एक्स्ट्रा मार्क्स उनको मिलते हैं, क्योंकि उन्हें बहुत सही तरीके से, बहुत सही तरीके से उस आंसर को अप्रोच करा होता है। तो ये बात आपने जो है ना हमेशा ध्यान रखनी है, और स्पेशली जब आप सिर्फ बड़े होते जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Which island group of India lie to its south east? Now south east बेटा कौन सा रीजन होता है? साउथ और ईस्टर्न साइड। तो ये अगर सपोज ये इंडिया है, तो ये अगर इंडिया है तो इंडिया के नीचे वाला and eastern side, eastern side ये हो गया। तो फाइनली कौन सी बना? ये वाला इलाका। तो इंडिया के साउथ और ईस्टर्न साइड पे कौन से आइलैंड्स लाई करते हैं? ऑब्वियसली वो आपको पता है कौन से वाले, Andaman and Nicobar islands. Yes, now आपको पता है अंडमान, मैं सिर्फ ए एन एन लिख रही हूँ बिकॉज आपको पता है स्क्रीन पे जो है आ, लिखना जो है बहुत थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो ए एन एन लिख रही हूँ मैं, तो जो कि आपको पता है Andaman and Nicobar islands. Okay, which island countries are our southern neighbours? कौन से आइलैंड कंट्रीज हैं जो कि हमारे साउथ में नेबर्स पड़ते हैं, जो कि इंडिया के बहुत क्लोज लगते हैं? नाउ अब आप मुझे एक चीज़ फटाफट बताइए इसका क्या आंसर होगा, एंड मुझे पक्का मालूम है बच्चे सिर्फ एक क्वेश्चन आंसर करेंगे और दूसरा भूल जाएंगे। कौन सा वाला है बेटा फटाफट? I am sure Sri Lanka तो आपको पता ही है, ठीक है, बट इसके अलावा एक और जो हम भूल जाते हैं वो है मालदीव्स। सदर्न साइड पे जो इंडिया के जो आइलैंड्स हैं, जो कि इंडिया के नेबर्स हैं, जो दूसरे कंट्री जो कि हमारे पड़ोसी हैं, वो हैं श्रीलंका, ऑब्वियसली हर एक को याद है, but do not forget Maldives. Maldives के आइलैंड भी इंडिया के जो हैं वो इंडिया के सदर्न नेबर्स हैं। ठीक है बेटा, क्लियर? तो ये आपको बहुत अच्छी तरह से अब समझ में आ जाना चाहिए। तो इसमें दो दोनों कंट्रीज मेंशन करने, तभी यहाँ पे लिखा हुआ है कंट्रीज, कंट्री नहीं लिखा हुआ, ठीक है, कंट्रीज, इट इज प्लूरल। तो अपने आप आपको समझ में आना चाहिए। बहुत बार बेटा क्वेश्चन के फॉर्मेट से भी समझ में आ जाता है कि आपने क्या आंसर लिखना है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। Next question, the sun rises two hours earlier in Arunachal Pradesh. जो सूर्य है वो अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले उगता है as compare to Gujarat. Gujarat के कंपैरिजन में अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले उगता है इन द वेस्ट. गुजरात जो कि वेस्ट का एक्सट्रीम एंड है, अरुणाचल प्रदेश ईस्ट का एक्सट्रीम एंड है। ये आपने जो है एक्सट्रीम ईस्टर्न स्टेट है। ये आपने जो है uh, हमारा जो हमने मैप स्किल्स का वीडियो करा है उसमें आपने अच्छी तरह से देखा है कि गुजरात जो है वेस्टर्न एक्सट्रीम स्टेट है and Arunachal Pradesh eastern extreme state है। तो वहाँ से ईस्ट से ही सनराइज होता है, तो ईस्ट से राइज होता है। But watch but watches show the same time.
How does this happen? But watch जो है सेम टाइम जो है शो करती है, तो ये कैसे होता है? ये हमने जो है, अगर आपने हमारी वीडियो करी है टाइम जोन के ऊपर, जो कि इस चैप्टर की थर्ड वीडियो है, 1.3 वीडियो है, तो आपको भी पक्का मालूम है, I am sure आपको याद होगा कि जैसे जैसे सन घूमता है, ये सन जो है जैसे जैसे सन सन तो नहीं खैर घूमता, अर्थ घूमती है, तो अर्थ सबसे पहले जो है अरुणाचल प्रदेश की तरफ से जो है सन के सामने आती है। तो जैसे जैसे सन के सामने सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश के सामने आएगी तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सनराइज दिखाई देगा सबसे पहले। इसीलिए हमारे को अरुणाचल प्रदेश जो कहता है land, India's land of rising sun, particularly इसकी जो डोंग वैली है, ठीक है, वो इलाका जो है वो वहाँ से जहाँ से कि because that is also the area जहाँ से कि ब्रह्मपुत्रा इंडिया में एंटर करती है, तो जो डोंग वैली है वो इंडिया का लैंड ऑफ राइजिंग सन है, बिकॉज इंडिया में जो सबसे पहले सन दिखाई देता है वो अरुणाचल प्रदेश में डोंग में दिखाई देता है, ठीक है। तो जैसे जैसे अर्थ घूमती है तो यहाँ पे सबसे पहले दिखाई देता है और उसके दो घंटे बाद जाके जो है गुजरात का जो इलाका है वो सन के सामने पहुंचता है। सन अपनी जगह पे है, सन नहीं घूम रहा। अर्थ जैसे जैसे घूमती है तो पहले ये सामने आएगा अरुणाचल प्रदेश का इलाका, फिर गुजरात का इलाका सामने आएगा दो घंटे के बाद। बट द क्वेश्चन इज कि ऐसा क्यों होता है वॉचेस जो है सेम टाइम शो कर रही हैं? वो बेटा आपको भी पता है कि हमने क्या करा हुआ है, इंडिया ने एक सेंट्रल पॉइंट ले लिया है, ठीक है, जो कि लाई करता है कौन सा, बिल्कुल जो कि बिल्कुल इंडिया के दोनों लॉन्गिट्यूड के जो एक्सट्रीम्स हैं उनके बिल्कुल जो सेंटर में जो लाई करता है वो पॉइंट हमने ले लिया है, जो कि 82 डिग्री थ्री मिनट्स ईस्ट पे है, ठीक है। यहाँ से ये मिर्ज़ापुर के थ्रू जो है ये लॉन्गिट्यूड हमारा गुजरता है और वहाँ पे जो है जो टाइम होता है वो हमने पूरे कंट्री के लिए यूनिफॉर्म कर दिया, चाहे तुम अरुणाचल प्रदेश में हो चाहे तुम गुजरात में हो। तो चाहे भले ही गुजरात में दो घंटे के बाद सन पहुंचेगा तो भी वहाँ पे वही टाइम दिखाएगा, जो कि क्योंकि हमने मैंडेटरी कर रखा है, हमने ये रूल बना रखा है, हमने ये मैंडेटरी कर रखा है कि पूरे कंट्री में एक ही टाइम लागू होगा, सिंगल टाइम जोन होगा, ठीक है ना। क्योंकि बेटा नहीं तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। से सुबह के छः बजे जो है कोई इंसान यहाँ से फ़्लाइट लेके एक घंटा ट्रैवल करके गुजरात पहुँचता है, ठीक है। तो अगर जो है हम लोग यहाँ का अलग टाइम कर दें और वहाँ का अलग टाइम कर दें तो क्या होएगा कि एक घंटे के बाद गुजरात पहुँचा, उसका पूरा एक घंटा गुजर गया, ठीक है। तो क्या करेंगे कि उस हिसाब से तो छः के सात बज जाने चाहिए, ठीक है, क्योंकि टाइम एक घंटा गुजरा है। पर अगर हम लोग गुजरात का अलग टाइम कर देंगे और ये कहेंगे कि नहीं जब गुजरात में जो है सन पहुंचेगा तब छः बजाएंगे हम लोग, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो बन वो जो इंसान है मिर्ज़ापुर से गुजरात पहुंच गया पर टाइम अभी भी छः बजे रहे हैं, क्योंकि गुजरात में तो एक घंटे के बाद आया है सन, ठीक है ना। तो अगर हम ऐसा करते रहेंगे तो बहुत कन्फ्यूजन हो जाएगी, फ्लाइट्स में भी कन्फ्यूजन हो जाएगी, रेलवेज़ में कंफ्यूजन हो जाएगी। तो हम हर वक्त एक दूसरे के साथ भी कैलकुलेट करते रहेंगे, अरे वहाँ पे क्या टाइम होगा, वहाँ पे क्या टाइम होगा। तो उसको अवॉइड करने के लिए पूरे इंडिया में एक ही टाइम जोन एप्लीकेबल है। मिर्ज़ापुर में जो है जो टाइम होता है वो ही टाइम पूरे कंट्री के अंदर एप्लीकेबल होता है, ठीक है। तो इसीलिए जो है चाहे भले ही अरुणाचल प्रदेश में सनराइज़ पहले हो जाता है और गुजरात में जो है बाद में होता है, बट वॉच जो है ओवरऑल पूरे इंडिया में एक ही टाइम दिखाएगी, क्योंकि हम सिंगल टाइम जोन फॉलो करते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर? चलिए एक बार ये क्लियर हो गया। Next question, the central location of India at the head of the Indian Ocean. तो इंडिया की जो हमने ये अगेन 1.1 में बात करी थी कि इंडिया की जो लोकेशन है वर्ल्ड में जो है एशिया में साउथ में एंड सेंटर में पड़ती है, southern side of Asia and also the central side of Asia. और ये बिल्कुल जो है ना इंडियन ओशन के बिल्कुल टिप पे है, इंडियन ओशन के सर पे है basically, at the head of the Indian Ocean is considered of great significance. Why? ये एक इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट जो है ना जो है लोकेशन है। और ये हमने पूरा उसमें 1.1 में डिस्कस करा था कि किस तरह से इंडिया की इस लोकेशन की वजह से इंडिया जो है वर्ल्ड के सारे कंट्रीज़ के साथ बहुत ईजीली कनेक्ट हो सकता है। You know फार ईस्ट जो कि आपका जापान वगैरह, North Korea, South Korea, basically South Korea की नॉर्थ कोरिया तो आपको पता है इज़ क्लोज्ड इकोनॉमी, वो ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करता, बट साउथ कोरिया, जापान इनके साथ भी कनेक्ट हो सकता है। इंडिया जो है इसमें ईस्ट एशिया, मतलब साउथ ईस्ट एशिया जो है आपके जो है इंडोनेशिया, फिलीपींस, मलेशिया, इन सारे कंट्रीज़ के साथ भी बहुत आसानी से कनेक्ट कर सकता है। इसके, इसकी वजह से इंडिया जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ भी बहुत आसानी से कनेक्टेड है, न्यूजीलैंड के साथ भी कनेक्टेड है, एंड देन जो है अफ्रीका के सारे कंट्रीज़ के साथ जो है ना वो उसके साथ भी बहुत इंडिया आसानी से जो है कनेक्ट कर सकता है, चाहे वो यू नो माडागास्कर का आइलैंड है, ठीक है, फिर साउथ अफ्रीका के साथ, प्लस ये अफ्रीका के नीचे से होकर पूरा लैटिन अमेरिका को हम टच कर सकते हैं। एंड और सुएज कैनाल, याद है मैंने सुएज कैनाल के बारे में हमने कितनी डिटेल में बात करी थी कि सुएज कैनाल कब खुला था 1867 में और क्यों खुला था, क्योंकि जो है ब्रिटिशर्स को 1857 की लड़ाई के बाद जब उनका पूरा इंडिया के ऊपर कंट्रोल हो गया था तो इंडिया आने जाने में उनको दिक्कत हो रही थी बार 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 बार, क्योंकि उनको पूरा जो है अफ्रीका के नीचे से घूम कर आना पड़ता था। तो उसको अवॉइड करने के लिए उन्होंने ही जो है ये स्पॉन्सर करके जो है ये प्रोजेक्ट शुरू करवाया था, क्योंकि यहाँ पे बहुत छोटा सा लैंड एरिया था जो कि जुड़ा हुआ था, बाकी सारा सी था। तो उनको एहसास हुआ कि अगर हम इस लैंड एरिया को बीच में से कट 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 कर देंगे तो एक सुएज कैनाल हम एक कैनाल निकाल सकते हैं।
और ये जो कैनाल है आज जो है वर्ल्ड का बिजिएस्ट जो है ट्रेड रूट है और इंडियन ओशन जो है वर्ल्ड का बिजिएस्ट जो है ओशन है, क्योंकि इस इंडियन ओशन के थ्रू जो, अ, वर्ल्ड की जो चार पांच बड़ी इकोनॉमीज़ हैं वो सब ट्रेड करते हैं। चार पांच में ऑब्वियसली यूएस तो खैर नहीं आएगा बिकॉज यूएस तो यहाँ पे आता है, बट यूएस को भी अगर कुछ भेजना होता है तो इसी के थ्रू भेजता है, स्वेज कैनाल और फिर इंडिया। पर इसमें जो है इंडिया आता है, इसमें जो है चाइना आता है, इसमें जो है जापान आता है। तो ये तीन बड़ी इकोनॉमीज़ है वर्ल्ड की जो कि इसी इंडियन ओशन के थ्रू जो है एक दूसरे के साथ ट्रेड करती हैं। ट्रेड मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट, कुछ भी सामान आयात या निर्यात करना है तो इंडियन ओशन के थ्रू ही करते हैं। तो इसीलिए ये, ये जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया इसके थ्रू सारे कंट्रीज़ के साथ, सारे वर्ल्ड के सारे कॉन्टिनेंट्स के साथ जो है कनेक्टेड है। ठीक है, अब ये बेटा आप जो है ना I I I really want कि आप इसको अपनी लैंग्वेज में लिखो, क्योंकि तभी आपकी जो है ना English speaking and English writing skill भी इंपॉर्टेंट, अ, बढ़ेगी, जो कि बाद में ना कम्युनिकेशन जो है ना आप अवॉइड कर ही नहीं सकते हो। मतलब, अ, रट्टा मार मार के लिख लिख के आप शायद मार्क्स ले लोगे, बट फाइनली आपको जो है आप कम्युनिकेशन तो आपको इम्प्रूव करनी ही पड़ेगी। एंड विद दिस जो है we end with all the questions. तो ये चारों के चारों क्वेश्चंस आपके एंड के हो गए हैं। So with this I am sure आपको जो है काफ़ी हद तक जो है ये चैप्टर जो है रिवाइज हो गया होगा। और अब जो है मेरी जो मैंने आपको प्रॉमिस कर रखा है कि एन सी इस, इस चैप्टर के बेसिस पे कुछ न्यूमेरिकल्स बनाने की, तो अब मैं कोशिश करूँगी कि आपको वो न्यूमेरिकल्स की वीडियो जो है वो बनाकर जो है आपको दे सकूँ, सो that कि आपको ये चैप्टर जब तक हम सेकंड चैप्टर शुरू करें आपको बिल्कुल अच्छी तरह से फुली तैयार हो। एंड प्लीज़, जो कि मैं हमेशा रिक्वेस्ट करती हूँ, please do subscribe, like and share the videos. Okay, bye and take care.